फुरसत गाने में एक्टिंग ना करने की वज़े से आरुनिता कांची लाल को बहुत कुछ पेस करना पड़ा है फैंस की नाराज़गी तो सही थी लेकिन आक्ट ओफस टीम के लोग आरुनिता से ऐसा वेवार कर रहे हैं कि वो बड़ताश नहीं कर पाएंगी अरुनिता से बहुत नराज हैं और टीम के सीनियर्स लोगों ने अरुनिता के लिए जो कुछ बोला उसे दे कर लग रहा है कि वो सब बहुत कुछ से में और कभी अरुनिता को काम के लिए बापस नहीं बुलाएंगे यहाँ टीम के लोगों ने अरुनिता की परिशानी नहीं समझी कि आखिर वो क्यूं पवन के साथ एक्टिंग करने के लिए मना कर रही है और पूरा गुसा अरुनिता पर उतार दिया अरुनिता ने खुद अपने पैर पर कुलाडी मारी है ऐसा हम नहीं बल की एक इंटरव्यू में आक्टूपस टीम का में शक्स बोल रहा है और पवन चित्रा भी है इस इंटरव्यू में पवन चित्रा के साथ वो शक्स अरुनिता की एक एक कमी को गिनवा रहा है वो शक्स ख पवंदीब को वह बात बिल्कूल पसंद आहीं हो तोह यहात हैं लेकिं उस शक्स का कहना है कहुता है कि लिसा स्वा बाद में मना करके से स्टूडियो को तो लॉस हुआ वो तो हुआ वो अपने करियर से भी खिलवाल कर रही है शक्स ने कहा कि चलो वो अब उनकी फैमिली का मैटर है तो हम कौन होते हैं लेकिन अगर ऐसा ही उन्हें कर नहीं था तो उनकी पैनेंस ने लंदन और कैनाइडा क्य दूरो जाएंगे उक्टोपास टूडियो ने तो आरुटा को विल्कुल छोड़ रिया है अब पवन आरुटा या उक्टोपास टूडियो किसका सपोर्ट करेंगे वो तो वही जाने लेकिन फैन्स को पूरा यकीन है कि पवन दीप इस सिचेशन से आरुटा को निकाल लें और वो आरुनीता का साथ कभी नहीं छोड़ेंगे फिलाल तो अभी तक आरुनीता का भी कोई जवाब नहीं आया कि वो ऑक्टोपर्स स्टूडियो के साथ काम करेंगी की नहीं इस इंटर्वियू में पवन ने कई सारी बात बोली उन्होंने कनाडा लंदन के इवेंट के बारे में भी बाते की उन्होंने कहा कि वहाँ के लोग टाइम के बहुत पावन्द हैं अगर नोंने अपना ओडियो वीडियो सांट चेक कराने में एक मिनट भी लेट कर दिया तो वहाँ के लोग उठ जाते हैं और हाथ भी नहीं लगाते हैं इतनी रिक्वेस्ट करने के बाद भी वो लोग बात नहीं मान दें इतना ही नहीं पवन ने कनेडा लंदन की जंता को अपने गानों से इसकदर दिवाना कर दिया था कि लाखों लोगों की भीड धंटो वनी रह जो हुआ कई बहुत बड़ी बात है किसी भी सिंगर के लिए गाना गाना ही बहुत जरूरी नहीं होता बलकि ओड्रेंस को अपने हाथ में पकड़ बनाए रखना ये भी बहुत बड़ी चीज होती और पवन दीत ने ये करके दिखाया इनके इवेंट के धेर सारे टिकेट भी के जो बाकी सिंगर के नहीं भी के पवन चित्रा की वी तारीफ करते हुए दिखे उन्होंने कहा कि इनके चहरे पर बोगाना बहुत सूट कर रहा था ऐसा लग रहा था कि जैसे बोगाना अरुनता ने नहीं गाया बलकि चित्रा ने ही गाया हो पवन चित्रा का ऑक्टो पस स्टूडियो में करते थे, तब इनकी भी बहुत क्यूट क्यूट वीडियो के क्लिक्स निकल कर सामने आते थे और अब इसी तरह से पवन चुत्रा का भी एक छोटा सा वीडियो निकल कर सामने आया है इस वीडियो को देखने के बाद वेशक आप अपनी राय जरूर देंगे पवन चुत्रा ने वही कपड़े पहने हुए हैं जो ये म्यूजिक वीडियो में पहने नजर आए वैसे तो इन्होंने कमाल की एक्टिंग की लेकिन दोनों के फेस देकर अंदाजा लगया जा रहा है कि ये डर डर कर एक्टिंग करें कोई मेल ही नहीं खा रहा है देखा जाय तो वीडियो में पवन चुत्रा से हाइट में भी छोटे लग रहे है और चुत्रा की एक्टिंग के आगे पवन की एक्टिंग भी फी की लग रही है हापो बात अलग है कि पवन सिंगर है और उनका कर्यार अलग है और चुत्रा एक्ट्रस है लेकिन गाने में इनका मेल ठीक नहीं बैट रहा है ऐसा हम नहीं बल की इनके फैंस कह रहे है Comment box में इनकी एक्टिंग को लेकर तरह तरह की बाते की जा रही है वहीं बात अरुंता पवन की करें तो दोनों ही सिंगर है और दोनों एक्टिंग भी एक बरावर ही मिला जुला कर करते हैं और इनकी एक्टिंग देकर ऐसा बिल्कुल भी मैसूस नहीं हो रहा था कि इन्हें एक्टिंग सिखाय जा रही है यह इन्होंने प्रैक्टिस काफी दिन तक की बलकि मंजूर दिल गाने में इनकी नैच्छरल फीलिंग्स और एक्टिंग दिखाय जा रही थी वही फुरसत और मंजूर दिल गाने की बात करें तो इनके गाने में भी कुछ-कुछ सीन एक जैसे ही है जैसे मंजूर दिल गाने में पवन अरुनिता की आँखों पर हाथ रख कर नजर आये थे और यहीं से इनके गाने की शुरुआत हुई थी इनके अलावा रोमेंटिक सीन भी इनके एक जैसे ही है बस बदला है तो चित्रा और अरू का चेहरा पहला आपको पवन के साथ चित्रा या फिर अरू नीता कौन पसंद है कॉमिंट बॉक्स में हमें जरूबत है पवन अरू शायली दानिश का कनेड़ा टोरेंटो से एक वीडियो सामने आ गया है जिसने फैंस की धड़कने बढ़ा दी पवन अरू शायली अपने इवेंट से फुर्सत पाते ही गूमने निकल गए इन्होंने धेर सारी शौपिंग की और शौपिंग मॉल का पूरा वीडियो दिखाया शायली ने दिखाये कि कैसे शौपिंग मॉल में भीड़ है खचाखच लोगों से पूरा मॉल भरा हुआ है यहां इस मॉल में अरूनीता ने धेर सारी शौपिंग की उसके बाद ये एक ऐसी जगह पहुचे वहां का नजारा देखते ही लोगों के रोंग्टे खड़े हो ग हवा की वजह से इस सभी के मूझ से आवास तक नहीं निकलती है अरूनीता हवा की वज़े से एक जगह पर खड़ी तक नहीं उपाती है हिलने डूलने लगती है पवन अरूनृता का हात पकड़कर उस जगह से हटने को कह देते हैं क्योंकि उनके पीछे ही समुद्र की पर आरुनी ता ठंड से बुरी तरह काप रही है लेकिन सब के सब इस खूबसूरत जंगय पर इंजॉय कर रहे हैं डिस्क्रिप्शन में दिये लिंक पर आप भी क्लिक करके इस वीडियो को देखिए और अपनी राय ज़रूर दें कर द जह कर देखिए, कर दूबसु ट शबसूरत ज़रूर झाल